दोस्तों आप सभी को मेरी तरफ से ईद मुबारक। My name is Ankur Mendiratta, welcome back to my channel. तो दोस्तों आप Dunki की अपडेट मांग रहे थे, Dunki की बहुत बड़ी अपडेट निकलकर सामने आने आई है। मैं आपको एक एक बात बताऊंगा, वीडियो को पूरा देखना। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इस फिल्म की शूटिंग से रिलेटेड। तो दोस्तों एज you all know, मैंने अपने वीडियो में ही बताया था इस फिल्म की जो शूटिंग है बहुत जोरों शोरों से चल रही है। फिल्म सिटी में इसका सेट लगाया गया है और Shahrukh Khan दो शिफ्ट में काम कर रहे हैं, एक तरफ अटली कुमार की लॉन और दूसरी तरफ Dunki की। और Dunki का जो पहला शेड्यूल है वो जो है जून के सेकंड वीक तक खत्म हो जाएगा। उसके बाद Shahrukh Khan साहब जाएंगे पंजाब में इस फिल्म की शूटिंग करने के लिए। दूसरी जो अपडेट निकलकर सामने आई है, Shahrukh Khandunki की जो है इंग्लिश डबिंग खुद करेंगे, किसी और आर्टिस्ट से नहीं करवाएंगे। तो ये उनके ओवरसीज के जो फैंस हैं उनके लिए बहुत बड़ी न्यूज़ है और इससे दर्शक और ज़्यादा कनेक्ट होंगे। तीसरी जो न्यूज़ आ रही है वो ये है कि जो Dunki फिल्म है रिलीज से पहले बड़े-बड़े फिल्म फेस्टिवल में घूमेगी, इससे फिल्म को बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा। और जो चौथी और सबसे बड़ी न्यूज़ निकलकर सामने आई है वो ये है कि ये फिल्म जो है ना देश भर में, दुनिया भर में बीस हजार स्क्रीन्स पर रिलीज होने वाली है। मतलब कि Shahrukh Khan साहब और Rajkumarhirani सर कोई भी मौका नहीं छोड़ने वाले भाई। दुनिया भर के कोने-कोने में ये फिल्म बहुत बड़े लेवल पर रिलीज होगी। तो ये फिल्म जो धमाल मचाएगी उसका अंदाजा लगा पाना मुश्किल है। और आपको मैंने कल के वीडियो में बताया था कि पठान के जो डिजिटल राइट्स हैं वो दो सौ दस करोड़ में बिक चुके हैं। अगर पठान अपने दम पर खरा उतरता है, मेरे कहने का मतलब है कि फिल्म में दम हुआ और बहुत जबरदस्त बिजनेस किया फिल्म ने, तो Dunki के जो डिजिटल राइट्स हैं वो कितने में बिकेंगे उसका अंदाजा लगा पाना भी मुश्किल है। तो अब हम कह सकते हैं कि Shahrukh Khan फुल फ्लैज में वापस आ चुके हैं पूरे दम खम के साथ। आप सब लोगों को यही न्यूज़ देनी थी। अभी मैं अपने कम्युनिटी पोस्ट पर एक पोल डालूंगा कि आप कौन सी फिल्म के लिए ज़्यादा एक्साइटेड हैं, Shahrukh Khan की, अटली कुमार की लॉयन के लिए, Rajkumarhirani की Dunki के लिए या फिर पठान के लिए। आप प्लीज़ उसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना। बस इस वीडियो के मैं इतना ही। और भी मैं Shahrukh Khan की फिल्मों से रिलेटेड वीडियो बनाता रहूंगा रेगुलर बेसिस पर। वीडियो में कुछ अच्छा लगा हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना एंड thanks for watching.